ये गाईस कैसो आप लोग मैं हूँ मैंश आप देख रहे हैं से स्टेक बना और एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है जैसे कि आप लोग को पताए कि Realme 2021 में काफी सारे बजट 5G स्मार्टफोन को इंडिया में लांच करने वाला है अब शाओमी का मीट अनाई जोगी 5 जनवरी को ओफिशल इंडिया में लांच हो रहा है इसके कॉम्पटिशन में शाओमी अपनी 8 सीरीज को लांच करेगा जिसका कॉम्पटिशन होगा Realme 8 Pro अब जो Realme 8 होगा उसके कॉम्पटिशन में शाओमी भी कोई ना कोई डिवाइस लेकर आने वाला था तो ऐसे के अंदर Redmi Note 90 5G आपको बहुत ही जल्दी इंडिया में देखने को मिलेगा ये डिवाइस Redmi Note 9 5G के नाम से चाइना में लांच हो चुका है और Global Market में Redmi Note 90 के नाम से जाएगा और उसके बाद Xiaomi device को इंडिया में लांच करेगा तो आज इस वीडियो में Redmi Note 90 के confirm specifications के बारे में बात करेंगे किस price point पर ये device आएगा और आपको इंडिया में कब तक देखने को मिल सकता है तो अगर आप इस device को लेकर थोड़ा से भी excited है तो वीडियो के साथ में last तक बने रही है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हैं अगर आपको थोड़ा बहुत भी background नोई शारा है क्योंकि आस-पास में new year का time है इस speaker काफी जोरो सोरे से बज़ रहे हैं और मैं उस टाइम पर वीडियो रिकोर्ड कर रहा हूं तो थोड़ा सा प्लीज मैनेज कर लेना तो चलिए फिर फटावट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब क्या इस specifications आपको देखने को मिलेगे तो सबसे पहले बात करते हैं डिस्पले की यह device 6.53 इंचिस के IPS LCD पैनल के साथ में आएगा एक Full HD प्लस डिस्पले होगा पंच ओल डिजाइन के साथ में IPS LCD पैनल होगा एक normal डिस्पले होगा 60 Hz के refresh rate के उपर और हो सकता है इंडिया में इसे quad camera setup के साथ में launch कर दिया जाए तो additionally आपको 2 megapixel का एक portrait sensor भी डाल दिये जाएगा जोकि almost useless है लेकिन primary camera no doubt काफी अच्छा देखने को मिलेगा फ्रेंट में आपको 13 megapixel का selfie camera मिलने वाला है 5000 mAh की battery देखने को मिलेगी जहाँ पर आपको 18 वोट की fast charging का support भी मिलेगा प्रोसेसर की बात करें तो जैसा कि मैंने बता है ये device MediaTek Dimensity 800 UK एक 5G chipset के साथ में आएगा budget segment में काफी powerful chipset है 7 nanometer base chipset है तो power efficiency भी काफी अच्छी देखने को मिलेगी और जो performance है वो आपको top class देखने को मिलेगी इस price budget में और अगर बात करें gaming performance की तो Mali G57 का MC3 CPU मिलना है तो gaming भी आप मखन की दरगर सकते हो तो आपको gaming हो या फिर performance है उसको लेकर कोई भी problem नहीं होगा अब बात करें बाकी features की तो security के लिए आपको side mounted, fingerprint, scanner और face unlock जैसे feature मिल जाएंगे इसके अलावा जितने भी required sensor है उनका support भी आपको इस device के साथ में देखने को मिल जाएगा After the box आपको MIUI 12 देखने को मिलेगा जो कि Android 10 based होगा अब गाइस बात करते हैं pricing की तो इस device का जो starting price है वो 15,000 रुपे से start होगा क्योंकि चाइना के अंदर जो 6GB, 128GB variant अउसका price था 1299 युवान जिसको अगर आप Indian currency में convert करो तो लगबख 15,000 रुपे के करीब होता है और 8GB, 128GB, RAM variant भी देखने को मिल जाएंगे जिनका price 15-20,000 के आसपास जाएगा अब बात आती है launch date की तो बहुत ज्यादा chances है कि Mi 10i के साफ में शायद Xiaomi's device को launch कर दे बाकी जो Realme 8 series है उसके competition में ये device definitely launch होगा तो आप expected मान के चलो के जनवरी के 3rd या 4th week में ये officially आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा क्योंकि उससे पहले इस device का global launch मिलेगा और उसके बाद एक वीक बाद या तेफिनेटली ये इंडिया में launch हो जाएगा तो बजट segment में बहुत ही powerful chipset है काफी अच्छे specifications आपको offer करता है तो बजट 5G phones को लेकर आपको बहुत ही तगड़ा competition देखने को मिलेगा चाहे वो Realme और Xiaomi या फिर कोई other mobile manufacturer तो अगर आप एक 5G smartphone लेने का प्लान कर रहे हो तो definitely आप इस device का भी वेट कर सकते हो और अपनी price list में इसे consider कर सकते हो तो फिलाल के लिए Redmi Note 90 5G को लेगर इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और करके बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धेंड़ेवाग आइस यूगाई जिन्दी नैक्स वीडियो